क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trust channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं current affair थर्ड फरवरी का। ठीक, ये हिंदी इंग्लिश दोनों में ही आपको देखने को मिलेगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एग्जामिनेशन UPSC, epfo, uppsc, MPPSC, bpsc सभी के लिए और प्रीलिम्स यानी कि वनडे एग्जामिनेशन और मेंस दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक, आगे बढ़ने से पहले आप लोग बता दें कि आज के टॉपिक्स कौन से होने वाले हैं। भारत द्वारा चाबहार बंदरगाह जो कि ईरान में है के लिए दो क्रेन भेजी हैं। ठीक, बंदरगाह है, क्रेन का काम क्या होगा देखेंगे अभी। आपका जो है MSP अब जो है लघु वन उत्पाद यानी कि माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है उसके में चौदह नए जो है जोड़ दिए गए हैं जिसपे MSP दी जाएगी। केंद्र सरकार द्वारा जो है जनगणना को 2022 तक स्थगित करने की संभावना है। Medical termination of pregnancy amendment bill 2020 से संबंधित क्या न्यूज़ है जानेंगे। साथ ही साथ Megacity plan for Little Andaman, ठीक, ये बनाया जा रहा है, इस पर कुछ कंसर्न्स हैं उनको जानेंगे। और सत्ता परिवर्तन किया गया है म्यांमार में। ठीक, आगे बढ़ने से पहले आप लोग के लिए जनरल रिमाइंडर है कि एक कंप्लीट हमारा पेड ग्रुप चल रहा है epfo 2020 के लिए और UPSC 2021 के लिए। ठीक, कंप्लीट पेड ग्रुप में क्या है कि आपको टेस्ट सीरीज मिलती है पूरी, सेक्शनल टेस्ट होते हैं, फुल लेंथ टेस्ट होते हैं। epfo में जो है आपका वीकली टेस्ट भी होते हैं। साथ ही साथ जो है इसमें स्टडी मटेरियल होगा, टेस्ट और स्टडी मटेरियल दोनों ही हिंदी इंग्लिश में ही होगा, दोनों लैंग्वेजेस में होगा। और साथ ही साथ डेडिकेटेड डिस्कशन ग्रुप है जिसमें कि आप लोग जितने भी डाउट जो, जो भी चाहो पर्सनल गाइडेंस सब कुछ आपको वहाँ पे मिलता है। ठीक, आप लोग जो है ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग कॉल कर सकते हैं eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पर। ठीक है, और देखिए एक चीज़ और है कि UPSC के लिए मैंने टू द पॉइंट वाली सीरीज चालू करी है, तो उसकी प्लेलिस्ट ऑलरेडी बना दी है अपने only current affair चैनल पे, इसको ज़रूर आप लोग फॉलो कर लीजिएगा। epfo के जो इंडस्ट्रियल रिलेशन, लेबर लॉ, ठीक है, और सोशल security, epfo कार्ड, ये सारी भी प्लेलिस्ट जो है आप लोग only current affair चैनल हमारा जो है इस पर देख सकते हैं, इस पर प्लेलिस्ट पे जाकर। ठीक, अब देखिए पहली न्यूज़ क्या है यहाँ पे, भारत द्वारा चाबहार बंदरगाह के लिए दो क्रेन प्रदान किए गए हैं। ठीक, ये संदर्भ है, ये कंटेक्स्ट है। अब इसमें देखो सिस्टम ये है कि वो पोर्ट है, पोर्ट पे क्या होता है आप लोगों ने देखे हुए कई सारे बड़े बड़े कंटेनर होते हैं। उन पोर्ट पे जैसे मान लीजिए किसी शिप से जो है गई, शिप गया, शिप पे जो है कई सारा जो है मटेरियल रखने के लिए कंटेनर है, इनको उठा के वहाँ रखने के लिए पोर्ट पे, बंदरगाह पे, बंदरगाह पे, और वहाँ उस कंटेनर को फिर जो है आपका रोड के रास्ते, फिर जो है आपका चाहे रोड हो रेल हो के रास्ते जो है ईरान के अगर चाबहार की बात करें तो वहाँ से आपको कहाँ पर ले जा सकते हैं, अफ़गानिस्तान में, पाकिस्तान को जो है बाईपास करते हुए उस एक मेन जो है Chabahar port में इन्वेस्ट करने का इंडिया का एक ये भी बड़ा कारण है कि पाकिस्तान को जो है बाईपास करो, अफ़गानिस्तान जाओ सीधे, ठीक, और उसके साथ ही साथ आप इन, इंडियन ये आपका जो है इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर को भी पकड़ सकते हो, और आप लोग सेंट्रल एशिया वाली कंट्री जो है उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, यहाँ पे भी जा सकते हो, रशिया भी जा सकते हो। अच्छा, अशगाबाद अशगाबात एग्रीमेंट किससे संबंधित है आप लोगों को कमेंट करके बताना है, ठीक। तो ये वाली चीज़ है, इसमें छः बोली थी, दो अभी क्रेन भारत ने भेज दी, 140 टन की क्रेन इसको किया जा रहा है। ये Chabahar port जो है बहस्ती इसको बोला जाता है, बहस्ती करके नाम है इसका, ठीक। और ये माकरान कोस्ट पे है आपका जो है, ये जो पाकिस्तान वाला जो है आपका ग्वादार पोर्ट जो कि सी पी ई सी के अंतर्गत है, C P E C China Pakistan economic corridor का, ठीक है, जो कि पी ओ के थ्रू होके आता है, उसके जस्ट ये जो है पश्चिम में है Chabahar port, और ये गल्फ ऑफ ओमान पे पाया जाता है। अभी इसको जो है मैप में आपको दिखा दूंगा, ठीक। तो ये पूरी जो है इसमें न्यूज़ थी और कई सारे पॉइंट्स थे इसमें, ठीक है। और ये इसके कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। सिंपल सा है, कंसाइनमेंट जो है बायलैटरल कॉन्ट्रैक्ट हुआ था 2016 में और पचासी मिलियन का। इसमें ये था कि छः दिए जाएंगे मोबाइल हार्बर क्रेन्स, और इसमें इटली से से मंगवाया जाएगा। भारत और ईरान के साथ आधिकारिक वार्ता हुई थी और इस सब में इसका नाम क्या है, बहिश्ती, शहीद बहिश्ती बंदरगाह भी बोला जाता है, ठीक है। 2017 में पहला शिपमेंट जो है अफगानिस्तान भेजा जा चुका है और 2018 में पोर्ट पे मतलब ऑपरेशन इंडिया ने चालू कर दिया था। Chabahar port क्या है, ये Makran coast of Sistan and Baluchistan province जो है गल्फ ऑफ ओमान और स्ट्रेट ऑफ हार्मुज में उसमें पाया जाता है। ओनली ईरानियन पोर्ट है जिसमें इंडिया का जो है डायरेक्ट एक्शन एक्सेस है इंडियन ओशियन का, भारतीय महासागर का। अफगानिस्तान, तुर्कमेनिस्तान इन सब की जगह जाने के लिए जो है गोल्डन गेट कहा जाता है, ध्यान रखना, गोल्डन गेट, ठीक। आपका देखो भारत के लिए चाबहार जो है ये महत्वपूर्ण क्यों है अफगानिस्तान जाने के लिए ये, ठीक। आप लोग मैंने कई बार बताया है, जरांज देलाराम एक रोड है, ये सारी जो है आपका ईरान के थ्रू होते हुए अफगानिस्तान जाती है, ठीक। और इसमें आवागमन कर सकते हो, पाकिस्तान को बाईपास कर दो, वही सारी बात है। ईरान, यूरोप, मध्य एशिया के अन्य समुद्री रेलवे सड़क मार्ग आते हैं। भारत ईरान यातायात में सुगम बनाया जा रहा है दक्षिण परिवहन, वहीं नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर बनाया जाएगा। अशगाबात का एग्रीमेंट किससे संबंधित है जरूर बताइएगा, ठीक। चाइना को मतलब वो कर रहे हैं एक तरीके से काउंटर करना चाह रहे हैं इंडिया, और इससे कई सारी चीज़ें जो है वो भी सस्ते में इंडिया आ जाएगी। और ईरान भी जब मिलिट्री अलाइव बनता जा रहा है धीरे धीरे इंडिया का, ठीक। Chabahar port जो है फंक्शनल हो चुका है और इसके थ्रू जो है हमारा iron ore, sugar, rice, oil भी आ रहा है, ऑयल, गैस ये सारी भी दिए जा रहे हैं। देख रहे हो इम्पोर्ट कॉस्ट भी घटी है और काफ़ी जो है पॉलिटिकली सस्टेनेबल कनेक्टिविटी इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में बन जाएगी, ठीक। देखो ये कांडला पोर्ट है आपका गुजरात वाला, यहाँ से आप ये पानी के रास्ते अरेबियन सी में होते हुए जो है आपका ये ग्वादार पोर्ट है जो ये देखो ऐसे आता है, ऐसा पीओके से होते हुए जा रहा है ये ये चाइना और पाकिस्तान बना रहे हैं, ठीक है। ये जो है आपका Chabahar port है, जहेदान है, फिर यहाँ पे देलाराम जरांज ये हाईवे है, इससे काबुल तक जाता है। ये देखो जरांज लिखा भी हुआ है, ठीक है, गल्फ ऑफ ओमान में आता है, ठीक।
अगला जो हमारा टॉपिक है उसमें क्या है कि कुछ जो है माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है, ठीक है, उसमें चौदह और जोड़ दिए गए हैं लिस्ट में। इसको ज़्यादा, इसको पूरी लिस्ट को जो आप लोग को ज़रूर लिखना है कमेंट करके या फिर अपने नोटबुक में, ठीक, उस पर MSP दी जाएगी। अब देखो न्यूनतम समर्थन मूल्य कब क्यों दिया जाता है, या तो किसी चीज़ का प्रोत्साहित करना है कि भैया उस चीज़ को आप लोग बढ़ाओ, जैसे कि दाल वाल जो है का क्रॉपिंग नहीं हो रही थी तो भारत में क्या कहा गया कि भैया दो सौ रुपये बढ़ा देंगे, आप इसको उगाओ, MSP हम दे रहे हैं। मिनिमम सपोर्ट प्राइस है कि इतना तो मिलेगा ही मिलेगा, चाहे जो है बहुत ज़्यादा उत्पादन हो जाए तो बहुत ज़्यादा उत्पादन में क्या होता है कि डिमांड उतनी है, सप्लाई ज़्यादा हो गई तो भी प्राइस जो है बहुत कम हो जाता है। मान लीजिए मार्केट प्राइस जो है पचास रुपये हो गया, लेकिन सरकार ने सौ रुपये रखा था तो सौ रुपये तो मिलेंगे ही मिलेंगे किसान को। इसी तरीके से माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है चौदह और जोड़ दिए गए हैं और सरकार चाहती है कि जो आदिवासी भाई है हमारे, यानी कि जो अनुसूचित जनजाति हैं, वो चौदह और माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को जो है उस पर उन लोग को मिनिमम सपोर्ट प्राइस तो मिले ही मिले, उनकी आजीविका चलती रहे और उनका जो है अच्छे से पालन पोषण हो सके, जो है डेवलपमेंट हो सके। अच्छा देखो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस क्या होता है ये समझ लो, ठीक। माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है फॉरेस्ट एरियाज़ में जो ट्राइबल्स रह रहे हैं, जो भी वुड से अलग, यानी कि जो भी टिम्बर से अलग छोटी मोटी चीज़ें हैं, जैसे कि हनी हो गया, लाख हो गया, ठीक, और आपका जो है लिनसीड सीड्स हो गई, ठीक, बस लक्कड़ वक्कड़ को छोड़ के बाकी जो भी चीज़ें जो ट्राइबल्स हैं, आदिवासी भाई हैं, वो अपना यूज़ करते हैं, उनको जो है माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस बोला जाता है आपका फॉरेस्ट राइट एक्ट दो हज़ार दो हज़ार छः के अंतर्गत, ठीक। उसमें चौदह और, उस लिस्ट में चौदह और जोड़ दिए गए, इस पर मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया जाएगा, सिंपल सी ये बात है। और इसमें हेल्प कौन करेगा, ट्राइफेड करेगा। ट्राइफेड क्या है, ट्राइबल जो है आपका ये उनका डेवलपमेंट के लिए और उनके लिए जो है अच्छे से अच्छा जो है प्रोवाइड करता है। कहीं पे लोन की ज़रूरत है या फिर जो स्कीम्स हैं इस तरीके की, वन धन योजना है, वन धन स्टार्टअप है, ठीक, यानी कि अभी आपने वो भी सुना होगा ट्राइब्स इंडिया, जिसमें जो है टोकरा आर्ट और इन सबको जो है वो मार्केट भी करता है, ठीक। तो ट्राइबल से ये क्या करेगा, ट्राइबल से लेगा चीज़ें और उनको मार्केट करेगा, मेन चीज़ ये है उनको। और ट्राइबल को लोन वोन और जो भी चाहिए उद्यमिता बढ़ाने के लिए, स्टार्टअप बढ़ाने के लिए, ये सब भी ट्राइफेड इसमें जो है मदद करता है। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स इस पर कंट्रोल करती है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं। फेयर प्राइस मिले, रेम्यूनरेटिव प्राइस मतलब पारिश्रमिक उन लोग को मिलना चाहिए। चौदह अतिरिक्त चुनिंदा लघु वन उत्पादों की सूची में इसको शामिल कर लिया गया है। और इसमें कुछ जो चीज़ें हैं वो क्या है, टसर ककून है, एलिफेंट एप्पल है, ड्राई बैम्बू शूट है, मलकान गनी सीड है, ड्राई वाइल्ड ड्राई मशरूम है। ये पूरी लिस्ट निकाल लो आप लोग, ठीक। पहले मैंने MSP के आप लोग से लिखवाई थी, ये चौदह और निकाल के इसको आप लोग लिखो, ज़रूरी है, ठीक। इसका जो नाम है, ऑफिशियल नेम क्या है, mechanism for marketing of minor forest produce through minimum support price And development of value chain of MSP ठीक है 2011 से है, इसी का यूज़ करते हुए भी इन लोग का ट्राइबल्स का जो है सशक्तिकरण किया जाएगा, जो भी अनप्रिविलेज्ड फॉरेस्ट डेवलप है डॉलर्स है मतलब कि फॉरेस्ट में रहना है। ठीक तो epfo लो देखो, ये epfo का जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, ये वोकैब आप लोग बहुत अच्छा कर लो। बीस क्वेश्चन में से मैंने आप लोग पहले बताया, ग्यारह क्वेश्चन, ग्यारह से बारह क्वेश्चन आप लोग की अगर वोकैब अच्छी होगी तो आप लोग कर लोगे। ठीक, ये ट्राइफेड जो एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि आजीविका और सशक्तिकरण करता है आपका ट्राइबल पीपल का, और ये नोडल एजेंसी भी है स्कीम का, और साथ ही साथ वनधन ट्राइबल स्टार्टअप का भी जो है ये वो भी इसी स्कीम का पार्ट है। ठीक, MSP आपको लोगों को बता ही दिया कि जो है ये गवर्नमेंट ये तय करती है किसके रिकमेंडेशन पे, सी ए सी पी यानी commission of agriculture cost and prices के रिकमेंडेशन पे। और MSP देखो एनफोर्सिएबल नहीं है कोई, मतलब जिसको दिया जा रहा है फार्मर हो गया, अब जैसे ट्राइबल्स हैं तो ट्राइबल जाके ये नहीं कह सकते हैं कि भैया तुमने MSP नहीं दे रहे हो और लॉ का उल्लंघन किया है। जैसे डीपीएसपी है, राजकीय नीति निर्देशक तत्व तो हमारे भारतीय संविधान के पार्ट थ्री पार्ट फोर में, वैसे ही जो ये MSP भी है मतलब नॉट एनफोर्सिबल नहीं है कि अब विधि संगत नहीं है, आप जाके इसको ये कोर्ट में आके नहीं कह सकते हो कि हमको MSP नहीं दिया जा रहा है। ठीक, ये सरकार की मर्जी है, सरकार अब सरकार देती है क्योंकि वोट हर किसी से लेना है। तो अब देखिए आदिवासी लोग के लिए आजीविका का एक महत्वपूर्ण स्रोत है गैर लकड़ी वन उत्पाद के लिए। समझ में आया कि यही चीज़ मैं आप लोग बता रहा था। इसमें कई सारी चीज़ें आती हैं, बांस, बेत, चारा, पत्तियाँ, गोंद, जो बीड़ी की वाली जो पत्तियाँ होती हैं ना, वो तेंदू लीव्स उसको बोलते हैं, तेंदू लीव्स, नट्स, जंगली फल, हनी, लाख, टसर, ये सारी चीज़ें हैं। ठीक, माइनर फॉर ये जो है क्या करता है, सब्सिस्टेंस और कैश इनकम प्रोवाइड करता है ट्राइबल्स को। अगला जो हमारा टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वो क्या है कि सेंटर यानी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है पोस्टपोन करना चाहती है, मतलब आशंका ऐसे कि सेंसस जो है अब 2021 में होना था, लेकिन आना था इसका पूरा डेटा वेटा, डेमोग्राफिक जनसांख्यिकी डेटा और कई सारे डेटा आना था, लेकिन अब इसको 2022 तक करना पड़ेगा। रीज़न क्या है, कोविड। ठीक, कोविड जो है 2020 में तो भैया हम लड़ ही रहे थे, अब इसको बांटने में लगे हुए हैं जो वैक्सीन आ गई है। अब देखो जो 2021 में अभी तक आ जानी थी, इसके तीन इसमें होते हैं सेंसस जब जब कराते हो। एक होता है हाउस लिस्टिंग, ठीक, एक होता है हाउस करके एक और है, और तीसरा होता है कि एन्यूमरेशन यानी कि जनगणना। ठीक, तो ये जो है आपका अप्रैल जो है 2020 से ही चालू हो जाना था, और 2021 में अभी तक जो है इसका ये एन्यूमरेशन हो के पहले उसमें, और 2021 में इसका जो है आ जाना था फाइनल डेटा, जनसांख्यिकी मतलब एज, पॉपुलेशन और ये सारी चीज़ें, जेंडर, ठीक है ना, और कहाँ कहाँ पे कितनी पॉपुलेशन है, ये सारा कुछ। ठीक, तो लेकिन ये हो नहीं पाया कोविड की वजह से, और इसलिए अब इसको आगे बढ़ा दिया जाएगा। ये तो है पूरी न्यूज़। अब इसमें देखो एक चीज़ और है कि सेंसस जो है भारत में पंद्रहवा पंद्रह बार हो चुका है, और ये सेंसस कौन कराता है, कमिश्नर ऑन सेंसस हो गया आपका, रजिस्ट्रार जनरल जो हो गया, ये, ये किसके अंतर्गत, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत कराया जाता है।
ठीक, और ये पंद्रह बार हो चुका है और 2011 में इससे पहले हुआ था, हर एक दशक के बाद होता है। सबसे पहले अठारह सौ बहत्तर में हुआ था, मतलब हाँ, मतलब पूरी औपचारिक तौर पे नहीं, लॉर्ड मेयो के, जब लॉर्ड मेयो थे तब, जो ब्रिटेन के वो थे आपके गवर्नर जनरल वाइसराय, ठीक। लेकिन ये अठारह सौ बयासी से जो है विधिवत तरीके से होने लगा, ठीक है। तो ये कुछ कुछ जो है इससे रिलेटेड वो चीज़ें हैं। और जो है सेंसस की जो जनगणना जो होती है इसमें कई सारे महत्वपूर्ण डेटा होते हैं कि जो है कितना सेक्स रेशियो क्या चल रहा है, मतलब इससे जो है जेंडर इश्यूज़ कितना जो है वीमेन का सशक्तिकरण हो रहा है ये भी पता चलता है, कितना अर्बनाइजेशन हो रहा है, हमारा शहरीकरण हो रहा है, तो बहुत ज़्यादा वो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक। तो यही सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। मैसिव वैक्सीनेशन ये सब किया जा रहा है। बैकग्राउंड ये क्या है, इसमें हाउस लिस्टिंग किया जाता है पहले, फिर हाउसिंग Census होता है, ये अप्रैल से सितंबर 2020 तक होना था, फिर उसके बाद 9 फरवरी से 28 फरवरी तक एन्यूमरेशन यानी जनगणना होनी थी, जनसंख्या, लेकिन अभी सब कुछ नहीं हो पाया है। जो पहले ही फेज़ था Census का और अपडेट करने का नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर को, ठीक, वो जो है अब नहीं हो पाया, तो अब इसको जो है अब अगले साल ही जहाँ तक है पोस्टपोन करके अगले साल निकाला जाएगा। Census क्या है आपका, इसमें कई सारे इंपॉर्टेंट डेटा होता है, जैसे कि जनसंख्या का क्या आकार चल रहा है, वितरण क्या है, ठीक, सामाजिक आर्थिक जनसांख्यिकीय और अन्य विशेषताओं के बारे में जानकारी प्रदान करता है। हर दशक में होता है, पंद्रह बार हो चुका है, अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के अंतर्गत हुआ था। अच्छा, लॉर्ड मेयो जो थे इनको एक जेल का इनमेट था, उसका नाम कुछ क्या नाम, अफरीदी था कोई, उसने इसको मार दिया था मेयो को। क्या ये वही है कि कोई और है, ये बताइएगा, ठीक। और मेयो के बाद लिट्टन आए, लिट्टन के बाद रिपन आए। ये जो इनकी ये जो क्रोनोलॉजी है, ये कौन किसके बाद में आया, ये ध्यान रख लेना। इससे भी history के कई सारे क्वेश्चन आप लोग को आसानी से आप कर सकते हो और ये डायरेक्टली भी पूछ लेता है। पहला Census जो है अच्छे तरीके से कब कंप्लीट हुआ, अठारह सौ इक्यासी में, और संचालन के लिए गृह मंत्रालय होता है, ठीक। जन का अच्छा ये इंपॉर्टेंट क्यों है कि भैया बहुत सारा डेटा जो है क्रेडिबल एक तो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है सरकार का, इससे एक्टिविटी लिटरेसी कितना शिक्षा है, education, housing, urbanisation, fertility, mortality क्या चल रही है, शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब कितने हो गए हैं, उनकी पॉपुलेशन क्या है, उनकी पॉपुलेशन के हिसाब से ही उनका रिजर्वेशन भी होता है, चाहे वो पॉलिटिकल सीट के लिए हो या फिर जो है आपका शैक्षिक संस्थानों के लिए हो या फिर एम्प्लॉयमेंट के लिए हो, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस पर जो है सोशो कल्चर डेमोग्राफिक डेटा भी दिया जाता है, ठीक। जो भी डेटा जो कलेक्ट होता है उस वो उसका प्रशासन में, योजना में, नीति में, और उसके बाद शोधकर्ताओं, वाणिज्यिक और निजी उद्यमों, सब बहुत ज़्यादा जगह काम आता है, ठीक। तो इसी प्रकार से हमारा ये वाला टॉपिक खत्म होता है। इंपॉर्टेंट टॉपिक था Census वाला। और इसके बाद जो है अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है कि मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी विधेयक 2020। देखिए भारत में एबॉर्शन कराने का प्रावधान है, बिल्कुल है, और उसके लिए जो है एक लॉ बनाया गया है।
तो उसका नाम है medical termination of pregnancy law, ठीक। अब इसमें कुछ अमेंडमेंट किए गए हैं। पहले तो बताते हैं 20 वीक तक जो है भारत में अगर किसी महिला को अपना वो करना चाहती है, किसी महिला के नाम इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें अब जो अमेंडमेंट आ रहा है उसमें सिंगल मदर मदर भी जो है, मतलब कि जो मैरिड नहीं है वो भी अपना एबॉर्शन करा सकते हैं बिना किसी रोक टोक के। पहले ही बड़ा दिक्कत थी इसमें, ठीक। तो 20 वीक तक को तक तो आप कर सकते हो किसी भी एक डॉक्टर की, मतलब मेडिकल प्रैक्टिशनर जो है उसकी सलाह पे। 20 से 24 अगर वीक तक जो है दो मेडिकल प्रैक्टिशनर जो होते हैं उनकी सलाह पे ले सकते हो। अगर कुछ मतलब कि किसी मतलब कोई डिफरेंटली एबल्ड हैं, दिव्यांग हैं या फिर इस तरीके से केस में। 24 के बाद भी किया सकता है, लेकिन उसके लिए जो है काफ़ी मतलब ये होना चाहिए मल्टी फीटस और फीटल में एबनॉर्मलिटी होनी चाहिए, फीटस में ये सारी चीज़ें हैं, ठीक, तो तब कर सकते हो। तो अब यहाँ पे जो संदर्भ है, वो संदर्भ क्या है, किस कंटेक्स्ट में ये न्यूज़ आई है कि भैया जो Amendment Bill 2020 में लोकसभा से तो पास हो चुका है, अब राज्यसभा में इसको टेबल किया जाएगा। अब इसमें पैनल ऑफ डॉक्टर को ये डिसाइड करना है कि टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी करनी है 24 वीक के बाद, ठीक। ये इसमें प्रपोज किया गया था इस 2020 में। ये अनफीजिबल लग रहा है, ये अव्यवहारिक लग रहा है। और एज द बयासी percent of these post are lying vacant in the country, जो पैनल ऑफ डॉक्टर हैं जो इस तरीके से करेंगे वो मतलब है नहीं, मतलब इनकी रिक्तियाँ इतनी ज़्यादा हैं कि इनको ये कर ही नहीं सकते कि पैनल बनाया जाए और 24 वीक के बाद जो भी हो रही हैं, ठीक। 24 वीक के बाद कौन सी होगी जिसमें फीटल फीटस जो है एबनॉर्मलिटी हो, ठीक। हो सकता है कहीं से मतलब किसी के मतलब तीन बेबी होते हैं, किसी के दो बेबी होते हैं, उसमें कुछ चीज़ें उल्टी सीधी हो जाएं तो उस, उस केस में किया जा सकता है, ठीक। तो ये देखिए उन्नीस सौ इकहत्तर में पहली बार आया था। और इसमें ये बस यही है कि भ्रूण हत्या वो सब जो होती है ना, जैसे कि वीमन को, अब इसमें क्रिटिसिज्म भी उठ रहा है। लोग कह रहे हैं कि आप भैया इतना इसको लिबरल कर दे रहे हो एबॉर्शन कराना, तो वैसे भी भारत देश में क्या है कि सन मेटा प्रेफरेंस है, ये इसमें था इकोनॉमिक सर्वे में यही वर्डिंग यूज़ करी गई थी, मेंस में आप लोग ऐसे ही यूज़ किया करो। सन मेटा प्रेफरेंस है मतलब कि लड़कों क्या पैदा होने पे ज़्यादा खुश होते हैं, लड़कियों पे नहीं। तो आप इतना एबॉर्शन पे अगर इतना लिबरल हो जाओगे तो वीमन को या फिर गर्ल चाइल्ड को या फिर जो जेंडर ओरिएंटेड काफ़ी डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। मिसिंग वीमेन बढ़ सकती हैं। मिसिंग वीमेन वही होती हैं कि मतलब उनको पैदा होने से वही पहले ही मार दिया गया, बाद में मार दिया गया, जैसे लिंक उनका पता चला, तो ये इसका क्रिटिसिज्म भी है, ठीक। अब इसमें यही है कि ये मार्च में 2020 में पास हो चुका है आपका लोकसभा से, राज्यसभा में अब जाएगा, ठीक। अच्छा आप लोग ये बताइए कि जो बिल लैप्स होता है, ठीक, ख़त्म हो जाता है, उसके क्या क्या जो है कंडीशंस हैं कि कल लोकसभा से आया, राज्य लोकसभा से पास होकर राज्यसभा में गया और मान लीजिए कि संसद जो आपकी है लोकसभा ख़त्म हो गई, डिज़ोल्व हो गई, तो क्या होगा। ये सारे जो केसेस होते हैं पाँच छः, ये आप लोग को लिखने हैं आज अपनी नोटबुक में। बीस से चौबीस वीक कर दिया गया है, ईजी है, मतलब इसे सेफली और लीगली टर्मिनेट कर सकते हो अनवांटेड प्रेगनेंसी। ठीक, अनवांटेड प्रेगनेंसी होती कई लोगों के लिए, आ, कुछ नहीं चाहते तब भी हो जाता है। तो प्रपोज्ड फीचर क्या है इस बिल के कि भैया बीस तक तो आप एक किसी मेडिकल रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर से कर सकते हो, बीस से चौबीस में कराना तो दो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर चाहिए। ठीक, एक तो मैं पहली बार बताता हूँ, दूसरी जो है फिर से फैक्ट बताता हूँ, तो आपको याद तो हो ही जाता होगा, है ना। तो तीसरा क्या है कि अपर जस्टेशन लिमिट जो है इसमें रहती है आपकी स्पेशल कैटेगरी के लिए, जो दिव्यांग व्यांग हैं, वनरेबल हैं, डिफरेंटली या माइनर हैं, ठीक है, और रेप विक्टिम है या ये सब है, इनके लिए चौबीस तक भी किया जा सकता है। इसके बाद क्या है, अपर जस्टेशन लिमिट नहीं है टू अप्लाई फॉर द, किसी की अगर फीटस का एबनॉर्मलिटी है तो उसमें अपर जस्टेशन लिमिट नहीं है, यानी कि चौबीस के बाद भी आप अगर आप उनका चाहो तो कर सकते हो। तो जो कंपोजिशन, फंक्शन और अदर डिटेल है मेडिकल बोर्ड की, जो ये प्रिस्क्राइब करेगा subsequently in rules under the act, ये मतलब बिल के अंतर्गत बताया गया है। लेकिन ये अनफिजिबल बोला जा रहा है कि इतने है ही नहीं डॉक्टर, जो पैनल ही नहीं बन पाएगा। ठीक, other practitioner of women whose pregnancy has been terminated shall not be revealed. अब मतलब जिसकी प्रेगनेंसी रिवील मतलब प्रेगनेंसी किया गया है, अबॉर्ट किया गया है, उसको वो कौन थी, वो क्या था, ये सब नहीं बताया जाएगा। ठीक, माइनर है तो उसको किसी गार्जियन से आपको परमिशन लेनी पड़ेगी उसकी प्रेगनेंसी को एबॉर्शन करने के लिए। अनमेरिड वुमेन भी अब ये कर सकती हैं, और इसमें मतलब ऐसा नहीं है, पहले था कि मतलब उनको नहीं करने देते थे, अब जो है अनमेरिड वुमेन भी है, सिंगल मदर भी है, वो भी अपना जो है जाके अबॉर्शन आराम से करा सकते हैं। कंसर्न वही है कि गर्ल चाइल्ड को ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोग मारने लगेंगे। ठीक, अपना जो अगला जो टॉपिक है वो क्या है कि अंडमान में, Little Andaman में, अंडमान एंड निकोबार आपको आपने देखा होगा, ठीक, जो बे ऑफ बंगाल में, वहाँ पे एक मेगा सिटी बनाए जाने की बात है। तो कई सारे जो इन्वायरमेंटल वाले लोग हैं, इन्वायरमेंटल हितैषी, वो ये कह रहे हैं कि यार इतना वैसे ही नाजुक है ये, और तुम वहाँ पे बता रहे हो मेगा सिटी बना देंगे, तो ये गड़बड़ है। ठीक, जो भारत, जो सरकार का क्या पक्ष है कि भैया ये हम एक जैसे कि स्टेट ऑफ मलक्का है, वहाँ पे सिंगापुर है, फिर आगे जाके हांगकांग है, तो हम अगर अंडमान निकोबार ये Little Andaman में भी अगर जो है पोर्ट बना दें, टूरिज़्म बना दें, ठीक, सारे जो है बड़े बड़े जो जो शिप्स जाते हैं वो यहाँ से होते हुए जाएँ, तो हम काफ़ी ज़्यादा जो है रेवेन्यू कमा सकते हैं। एक स्ट्रेटजिक लोकेशन भी हो जाएगी हमारी, रणनीतिक सामरिक महत्व भी हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें इस पर बताई गई हैं और इसमें उसमें और कुछ भी इससे ज़्यादा नहीं है। ठीक, और उसमें ये कह रहे हैं फ्रेजाइल है Little Andaman आइलैंड, और उसमें ये सब क्यों बना रहे हो, कंजर्वेशनिस्ट बोलना है ये। ठीक, इसका नाम क्या है? Sustainable development of the Andaman island vision document NITI Aayog ने प्रपोज किया है। ये ध्यान रखना, फ्री ट्रेड जोन बनाएंगे सिंगापुर और हांगकांग की तरह, और इसमें प्रस्ताव को तीन विकास स्थानों क्षेत्रों के साथ जोड़ा जाएगा। पहला जोन वही है जिसमें कि 102 स्क्वायर किलोमीटर होगा, इसमें aero city, tourism, hospital district बनाया जाएगा। दूसरा जो है आपका क्या है, पचासी वर्ग किलोमीटर में होगा, प्राचीन वन में फैला हुआ है, ठीक, प्रिस्टीन फॉरेस्ट मतलब अनछुआ टाइप से, प्रिस्टीन मतलब अनछुआ। इस एकांत क्षेत्र में एक फिल्म सिटी, एक जो है आवासीय जिला और पर्यटन संबंधी, देख रहे हो फिल्म सिटी और ये सब चल रहा है वहाँ पे, बनाने की बात चल रही है, ठीक। तीसरे जोन में क्या होगा, ये बावन स्क्वायर किलोमीटर है, ये भी अनछुआ टाइप का जो है प्राचीन वन है और इसमें प्राकृतिक क्षेत्र होगा। इसे अन्य तीन जिलों में बांटा जाएगा, जिसमें एक अद्वितीय जो है वन रिसोर्ट होगा, एक प्राकृतिक चिकित्सालय जिला और एक प्राकृतिक आव-, प्राकृतिक आवास शामिल होगा। इसमें फ्लॉ वही है कि भैया तुम कंजर्वेशन, नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ की बात तो कर रहे हो, बल्कि वहाँ तो कोई है ही नहीं, वहाँ पे राष्ट्रीय उद्यान है, वन जीव अभ्यारण्य तो है ही नहीं, तुम कंजर्वेशन किसका करने वाले हो, ठीक। तो इस प्लान में मतलब ऐसी चीज़ दे दी है जो है ही नहीं वहाँ पे। नो मेंशन ऑफ जियोलॉजिकल उसकी वल्नरेबिलिटी क्या है प्लेस की, ये भी आपने देखा। इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट नहीं हुआ है एक तरीके से, एक पूरा कुल मिला के बात कही जाए तो ये है। और इसमें सुनामी अर्थक्वेक की भी आपने नहीं देखा कि उसके आने पे क्या प्रावधान आप लोग करने वाले हो। जैसे कि देखा गया था ना कि 2004 में सुनामी आई थी, कितनी भयंकर, तो उसके बाद जो है आपका अर्थक्वेक और ये सारी चीज़ों का भी आंकलन करना चाहिए था। कई सारे जो वाइल्ड जानवर उनका हैबिटेट भी है उसको तुम ख़त्म कर दोगे, ठीक। हैबिटेट ख़त्म होने से भी जो है बायोडाइवर्सिटी ख़त्म हो रही है। एक one of the main reason है कि हैबिटेट के डिस्ट्रक्शन से बायोडाइवर्सिटी यानी कि जैव विविधता तो जो है वो कम हो रही है। और इसमें कोई फाइनेंशियल प्लान नहीं है, क्या बजट से लोगे, कहाँ से लोगे, क्या पैसा है, इम्पैक्ट असेसमेंट कुछ नहीं किए, वो बस खाली उठा के जो है प्रपोजल दे दिए। ये कह रहे हैं कौन, हम नहीं, कंजर्वेशनिस्ट बोल रहे हैं, जो संरक्षण संरक्षण वाले करने वाले हैं पर्यावरण के, ठीक। अगला जो एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, हमारे नेबरहुड में क्या हुआ है म्यांमार में, जो कि पहले बैन बर्मा था, कि सत्ता का परिवर्तन हो गया है। वहाँ पे देखा जाता है कि डेमोक्रेसी आ रही है, सिविलियन गवर्नमेंट यानी कि जैसे हमारे यहाँ हिंदुस्तान में सिविलियन गवर्नमेंट है, वैसे ही वहाँ पे भी अभी एन एन ये जो है आंग सान सू की, ये दिल्ली में ही पड़ी हैं, इनकी एक पार्टी है नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, इसने बहुत अच्छी जीत हासिल करी थी अभी 2020 में, ठीक। और प्रेसिडेंट जो है बनने वाले थे, उनको भी जो है मिलिट्री वालों ने वहाँ पे क्या किया कि वहाँ का एक जो कॉन्स्टिट्यूशन है काफ़ी टिल्टेड है in favour of the military, ठीक। क्योंकि पहले इन्हीं का रूल था, इसको बोलते थे जनता रूल, या फिर जो है टडमाडोव ग्रैब्ड पावर, टडमाडोव भी बोला जाता है, वैसे जनता रूल बोलते हैं इसे, मिलिट्री रूल भी बोल सकते हो आप। तो कॉन्स्टिट्यूशन काफ़ी मतलब हितैषी है इनका, मतलब इन्होंने अपना वो बना रखा है कि कभी भी पलट करके अपना वापस आ जाओ पावर में। तो उसमें ये था पच्चीस परसेंट का जो है दोनों ही जो उनके हाउस हैं संसद जैसे, उसमें एक तो उनका आरक्षण है पहले से, और उनके बाद वो पॉलिटिकल पार्टी भी है वहाँ की मिलिट्री के पास में, समझ रहे हो आप।
हमारे देश में ऐसा है क्या? नहीं है। ठीक, उसके बाद मतलब पच्चीस परसेंट रिजर्वेशन भी उसके ऊपर पॉलिटिकल पार्टी भी और चुनाव भी लड़ते हैं वो। तो इन सब में इस बार क्या हुआ कि बहुत हार वार गए, सब कुछ हुए तो वहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका 417 जो एक अनुच्छेद है, आर्टिकल है, उसके अंतर्गत उन्होंने क्या कहा कि मिलिट्री रूल वापस लगाया जाएगा और इमरजेंसी लगा दी उन्होंने, एक साल की इमरजेंसी इस 417 वाले आर्टिकल के अंतर्गत। और ये आंग सान सूकी जो हैं, इन सबको जो है अंदर जेल में डाल दिया गया, प्रेसिडेंट को भी। मतलब मीटिंग होने वाली थी और मॉर्निंग में और जाके ये इन लोग ने जो है देश इलेक्टेड पार्लियामेंट में मीटिंग हो रही थी, उससे पहले इन लोग को बंद बंद कर दिया। ठीक, तो ये रीज़न बिहाइंड क्या है कि बहुत इरेगुलरिटी इन्होंने बताया क्या कि इलेक्शन में मतलब जो है धांधली हुई है, मेन चीज़ ये बोला किसने, इन्होंने मिलिट्री वालों ने। और ये कह रहे हैं एक एक बंदे ने दस बीस वोट डाल दिए हैं, ये कई बहुत लाखों में जो है वोट जो है गलत पड़े हैं, इसलिए हम लोग हार गए। आर्टिकल नंबर 417 के अंतर्गत ये अंतर्गत इन्होंने किया है और जो मिलिट्री को पावर देता है कि इमरजेंसी लगा के अपना जो है पावर में वापस आ सकते हैं। और ये कॉन्स्टिट्यूशन भी जो है म्यांमार के मिलिट्री नहीं बनाया था, म्यांमार के और 2008 में, और इनका मतलब पावर बनी रहे चार्टर के अंतर्गत, और चाहे सिविलियन रूल आए, डेमोक्रेसी आए या भाड़ में जाए। ठीक, सेना ने संविधान में अपनी भूमिका और राष्ट्रीय मामलों में अपना वर्चस्व को सुनिश्चित किया गया है। वही चीज़ मैं जो बता रहा था, पच्चीस परसेंट का आरक्षण है। इसके अलावा जो इनकी अपना राजनीतिक दल भी है जो चुनाव लड़ता है, लेकिन इस बार बहुत मुँह की खानी पड़ गई इनको और इसीलिए ये लोग झल्ला के वापस इन्होंने अब देखो बदतमीजी पर उतरा है। सैन्य नियंत्रण के परिणाम क्या है, इंटरनेट और दूरसंचार सेवाएं ये तो हमारे यहाँ भी ख़त्म हो जाते हैं ऐसे ही। देखो देखो ना फार्मर्स को लोग मार रहे हैं, मतलब इनके लिए मतलब काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं। सोशल मीडिया अकाउंट सस्पेंड कर दिया जाएगा, गवर्नमेंट बिल्डिंग में मिलिट्री वाले लोग बैठेंगे जाके आराम से, ह्यूमन राइट और जर्नलिस्ट और इन सब की जो है तुड़ाई होगी। ठीक, म्यांमार का देखो ये बे ऑफ बंगाल से यहाँ पे क्याकपू है, एक मतलब पोर्ट यहाँ बन रहा है, यहाँ सितवे है जहाँ से हम लोग कलादान प्रोजेक्ट बना रहे हैं, ये सब उन्होंने किया था ना, यहाँ से फिर ये मणिपुर हो चले जाएंगे। ठीक, आपका ये देखो ये आपका क्या है, ये ये आपका अंडमान निकोबार है, टेन डिग्री चैनल से अंडमान और निकोबार मतलब बाइसेक्ट होता है। ठीक, ये सारी चीज़ें हैं। और ये गल्फ ऑफ मर्तबान है। ठीक, और ये पोर्ट ऑफ कॉल, अच्छा बताइए क्या होता है पोर्ट ऑफ कॉल। बहुत छोटी छोटी चीज़ें लेकिन पूछ पूछ सकता है upsc या बाकी आयोग भी। तो इसी तरीके से आज हम आ गए अपने favourite part of the video, that is कौन बनेगा I S P C. इसमें सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2020 epfo में पिछली बार स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था, तो हो सकता है इस बार पूछ ले, इसलिए ये दिया गया है। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है 2020-21 की हुई है, इससे रिलेटेड कौन से कथन सही है। ठीक, तो अभी जो है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2020 सही उसमें बारहवां संस्करण था। अच्छा, किस स्पोर्ट्स रिलेटेड है क्या आप लोग समझ में आ रहा है? चलो चलो लिखा ही हुआ क्रिकेट से। कर्नाटक के तमिलनाडु, कर्नाटक ने तमिलनाडु को हरा कर ये जीता है, क्या स्टेटमेंट सही है कि गलत है? और तीसरा है कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी एक घरेलू ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप है, क्या ये सही है कि गलत है आप लोग बताओ।
ठीक तो देखिए तीसरा भी सही है, पहला भी सही सही है, दूसरा वाला गलत है। एक्चुअली तमिलनाडु ने बड़ौदा को हराते हुए ये ट्रॉफी फिर से अपने नाम कर ली है। ठीक, तमिलनाडु जीता है और इन्होंने तमिलनाडु ने दूसरी बार जीता है ये, बड़ौदा को हरा दिया और तमिलनाडु फ़र्स्ट दो हज़ार छः और सात के बाद पहली बार जीते हैं। दिनेश कार्तिक इसके चाहे वो थे, कैप्टन थे और ये सारी चीज़ें। तो इसी तरीके से आज का हमारा सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग को पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। और आप लोग अगर हमसे पर्सनल गाइडेंस चाहना चाहते हैं, एक जगह रह के सारा टेस्ट सीरीज़ भी आप सॉल्व करना चाहते हैं, आप जो है उसके बाद स्टडी मटेरियल भी पूरा चाहते हैं रेलिवेंट, और जो है साथ ही साथ आप डिस्कशन, आप डाउट क्लियर सब कुछ एक साथ करना चाहते हैं, तो आप लोग हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना कर सकते हैं और पर्सनल गाइडेंस ले सकते हैं। आप लोगों को कॉल करना होगा eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पर। और UPSC का अभी अभी बिल्कुल नया पेड ग्रुप चालू हुआ है, आप लोग जल्द से जल्द इसमें ले सकते हैं। ठीक, और ये कंप्लीट पेड ग्रुप है और इसी की तरीके से epfo का भी जो है कंप्लीट पेड ग्रुप चल रहा है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।